एवरीवन, मैं रॉबिन आप सभी को welcome करता हूँ एक बार फिर से हमारे सेशन में, जहाँ पर हम डिस्कशन कर रहे थे वन वर्ड सब्सटीट्यूशन की अपनी इस किरण पब्लिकेशन की बुक को। अगला पार्ट होगा 400 लगभग वन वर्ड्स हमने अभी तक डिस्कस कर लिए हैं, फटाफट से आगे स्टार्ट करेंगे। My name is Robin. अगर सेशन आपको पसंद आता है तो प्लीज़ मेक श्योर आप लाइक करें, वीडियो को आप शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। अगर आपको कोई भी क्वेरी होती है तो आप कमेंट्स में अपनी क्वेरी डाल सकते हैं। तो देखिए, पहला वर्ड है आपके सामने यहाँ पर, आई I mean mean, पहला स्टेटमेंट आपको दिया गया है, an excessively morbid desire to steal. तो किसी किसी लोगों की एक ऐसी बीमारी होती है जिन्हें हमेशा चोरी करने का मन करता है, उन्हें कुछ मौका मिल जाए बस वो कोशिश करेंगे कि वहाँ पर वो चोरी कर लें। तो देखिए, यहाँ पर एक आपको एक वर्ड दिया गया है क्लैप्टोमेनिया। क्लैप्टोमेनिया का एक्चुअली में अर्थ यही होता है कि किसी को चोरी करने की अगर बीमारी हो तो हम ये बोलते हैं कि उसको क्लैप्टोमेनिया है। नेक्स्ट है प्रोहिबिटेड बाय लॉ और ट्रीटी फ्रॉम बीइंग इम्पोर्टेड और एक्सपोर्टेड। तो देखिए, कोई कोई चीज़ें ऐसी होती हैं जहाँ पर हम व्यापार पर कुछ चीज़ों का you know ऐसे प्रोहिबिट कर देते हैं कि अभी आप उसको इंपोर्ट नहीं कर सकते, एक्सपोर्ट नहीं कर कर सकते, या फिर कोई ऐसी ट्रीटी होती है कि चीज़ों को आप ना इंपोर्ट कर पाएंगे किसी देश के साथ, ना आप एक्सपोर्ट कर पाएंगे। तो देखिए, इसके लिए एक वर्ड यूज़ किया जाता है हिंदी में, वर्जित व्यापार, जिसके अंदर आप ये बोल सकते हैं that the goods that are illegally taken into और आउट ऑफ अ कंट्री, तो आप वहाँ पर ऐसा नहीं करेंगे। मतलब इस कंडीशन को हम वर्ड देते हैं कॉन्ट्राबैंड का, याद रखेंगे कॉन्ट्राबैंड। नेक्स्ट है स्मगल्ड आपको दिया गया है। स्मगल्ड का अर्थ होता है जब आप तस्करी करते हैं, छुपा कर ले जाने की बात करते हैं। नेक्स्ट वर्ड है यहाँ पर काउंटरफीट। काउंटरफीट का अर्थ होता है जब आप किसी के साथ जालसाजी करते हैं, आपकी काम में या आपकी हरकतों में एक खोटापन होता है। फोर्ज्ड, फोर्ज्ड का अर्थ होता है जब आपने सुना होगा something which is reproduced fraudulently, illegally, जाली या फिर नकली चीज़ के बारे में, उसे हम फोर्ज्ड बोलते हैं। नेक्स्ट है the ceremony of crowning a sovereign. देखिए, एक सेरेमनी की हम यहाँ पर बात कर रहे हैं। सेरेमनी क्या होता है, जहाँ पर आप एक ऐसे इवेंट की बात करते हैं कि आप वहाँ पर किसी का क्या कर रहे हैं, क्राउनिंग कर रहे हैं, किसी को उसका ताज पहना रहे हैं। तो यहाँ पर अगर मैं वर्ड यूज़ की बात करूँ तो देखिए, आपको एक वर्ड दिया गया है कोरोनेशन। कोरोनेशन का अर्थ ही यही होता है कि अगर आप किसी सोवरेन को या फिर किसी भी व्यक्ति को या फिर किसी भी साम्राज्य के एक राजा को क्राउन करें, मतलब उसको राज्य सौंपें, तो उसको लेकर जो हम वर्ड यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं कोरोनेशन। नेक्स्ट है person in a vehicle और on horse back escorting another vehicle. तो आपने देखा होगा कि बग्घी पर जो बग्घी चालक होता है या फिर ऐसे व्यक्ति जो कि व्हीकल को चलाते हैं जिसके आप आगे आपके हॉर्स होते हैं या फिर कोई दूसरे व्हीकल को वो एस्कॉर्ट कर रहे होते हैं, तो यहाँ पर जो आपका वर्ड यूज़ किया जाता है ना वो होता है आउटराइडर, जो कि आपको यहाँ पर तीसरा वर्ड दिया गया है। आउटराइडर का अर्थ होता है जो कि अनुक्षरक अनु अनुरक्षक होते हैं। एक ऐसा पर्सन या ग्रुप या ऑफ पीपल या फिर व्हीकल्स जो कि ट्रैवल करता है किसी के साथ ताकि उन्हें वो प्रोटेक्ट कर सकें, गार्ड कर सकें, ठीक है। ये आपका एस्कॉर्ट होता है। ये जो मैंने आपको बताया ना अभी कि जब हम किसी पीपल या पर्सन या व्हीकल्स या फिर किसी जत्थे की बात करते हैं उसे हम बोलते हैं एस्कॉर्ट। आउटराइडर होता है अनुरक्षक। अनुरक्षक यानी कि वही कोई ऐसा पर्सन जो कि राइड करता है मोटरसाइकिल पर या फिर घोड़े पर आगे बैठा रहता है किसी व्हीकल के कि भाई किसी पर्सन को हम प्रोटेक्शन दें, वो आपके आउटराइडर होते हैं। एस्कॉर्ट में ये लोग बढ़ जाते हैं, नंबर ऑफ पर्सनस ज़्यादा हो जाते हैं। नेविगेटर क्या होता है? नेविगेटर हो जाए जो आपको दिशा दिखाता रहता है। सिक्योरिटी ये आपकी सुरक्षा की रियल बात होती है, तो यहाँ पर आपके ये वर्ड्स होंगे। नेक्स्ट है one who tends to patronise, rebuff और ignore people regarded as social inferiors and imitate, admire people regarded as a social superiors. तो देखिए यहाँ पर जो मैंने बात करने की कोशिश करी है, किसी एक ऐसे पर्सन की बात करी है जो कि बहुत ही ज़्यादा एग्जेजरेटेड, हम उसे रिस्पेक्ट दे दें फॉर हाई सोशल पोजीशन या फिर वेल्थ, जो कि ये चाहता है कि वो एसोसिएट करे सोशल सुपीरियर से और लुक डाउन करे यानी कि ध्यान करे उन सभी का जो कि कम दर्जे के लोग हैं या फिर इन्फीरियर लोग हैं। तो ऐसे व्यक्ति जो कि अपर दर्जे पर रहकर अपने आप की रिस्पेक्ट को इस तरीके से बनाकर रखते हैं कि वो नीचे दर्जे के या फिर सोशली इन्फीरियर लोगों का अगर वहाँ पर सपोर्ट करते हैं, उनको हमेशा खड़े रहते हैं उनके लिए, तो उनको हम बोलते हैं वर्गदम्भी। यानी कि जो वर्ड यहाँ पर हम यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं स्नॉब। नेक्स्ट है गवर्नमेंट बाई अ किंग। तो देखिए किंग के द्वारा अगर गवर्नमेंट की बात करते हैं तो आसान वर्ड है मोनार्की, उसे बोला जाता है। नेक्स्ट है होप्स एंड चॉइस। तो देखिए इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो एक ऐसी कंडीशन जब आपके पास कोई रास्ता ही ना हो, कोई विकल्प ही ना हो, तो उसके लिए आप होप्स एंड चॉइस वहाँ पर ईडीएम भी है ये, इसे आप ईडीएम भी समझ सकते हैं। तो इसका अर्थ आपका होता है जब आपके साथ कोई चॉइस होती ही नहीं है, when you are having no choice at all, that means you are having Hobson's choice. Next है सेंड और bring somebody back to his own country. तो देखिए या तो हम किसी को भेज दें या फिर किसी को अपने या फिर उसके जिसकी हम बात कर रहे हैं एस्कॉर्ट करने की, उसको उसके देश भेज दें या उसको उसके देश वापस ले जाएं, तो उसको लेकर हम क्या वर्ड यूज़ करते हैं। तो देखिए वर्ड ये आपको दिया गया है आपका रीपैट्रिएट। रीपैट्रिएट का अर्थ होता है या तो किसी को भेजना या वापस लाना अपने देश, स्वदेश भेजना या सब स्वदेश को लौटाना, उसके लिए हम जो वर्ड यूज़ करते हैं वो क्या करते हैं, रीपैट्रिएट। असाइलम का आप सभी को पता होगा, ये आपका पागल खाना होता है। रेफ्यूज क्या होता है, ये शरण या पनाह होता है। एमिग्रेट, एमिग्रेट का अर्थ होता है जब परदेश जाने की आप बात करते हैं, अपने देश को छोड़कर दूसरे देश में जाकर बसने की बात करते हैं, उसके लिए हम यहाँ पर वन वर्ड यूज़ करते हैं emigrate. Next, chief of a group of workman. तो देखिए वर्कमैन का एक ग्रुप है, उसके चीफ को अगर मैं यहाँ पर बात करूँ यानी कि एक मुखिया की बात करूँ, तो यहाँ पर जो आपके लिए वर्ड यूज लिया जाएगा वो लिया जाएगा फोरमैन। ठीक है, फोरमैन यानी कि सरदार, एक सुपरवाइजर, बॉस, टीम लीडर, उसको आप बोलते हैं फोरमैन।
नेक्स्ट है bitter quarrel between two families existing for a long period. तो दो परिवार हैं, दोनों के परिवारों के बीच में क्या है, एक बहुत ही टाइम से बहुत ही पुराना एक संघर्ष है, एक फियोड है। तो फियोड का अर्थ जो अपने आप में होता है वो यही बताता है कि आपका एक बहुत ही पुराना, एक बहुत ही पुराना डिस्प्यूट है, क्वेरल है, उसको लेकर जो हम वन वर्ड यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं फ्योड। नेक्स्ट है एनिमल्स विदाउट अ बैकबोन। तो कुछ ऐसे एनिमल्स जिनकी बैकबोन यानी कि रीढ़ की हड्डी ही नहीं होती हैं, तो उनको लेकर जो वन वर्ड हम यूज़ करते हैं वो यूज़ करते हैं इनवर्टिब्रेट्स। ठीक है, ये आपका फोर्थ ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है the act of killing a king. तो अगर किंग को किल करने की हम बात करें तो उसके लिए जो वन वर्ड यूज़ होता है वो यूज़ होता है रेजिसाइड। ठीक है, रेजिसाइड यानी कि राजहत्या। अगर मैं रेगुलासाइड की बात करूं तो रेगुलासाइड का आपका अर्थ क्या होता है, <clears throat> इसको छोड़ दीजिए, I think ये कोई वर्ड ही नहीं होता है। जेनोसाइड के बारे में आप सभी ने होगा सुना होगा, मानव संहार इसे हम बोलते हैं। होमिसाइड क्या होता है? होमिसाइड होता है अगर आप अपने ब्रदर की या फिर सिस्टर की हत्या करते हैं, ठीक है, तो ये आपका होमिसाइड होता है। नेक्स्ट है एमिशन ऑफ लाइट और heat from a centre point. तो यहाँ पर अगर कोई सेंटर है और यहाँ से लाइट निकल रही है तो इस कंडीशन में आप कौन सा वर्ड यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर वर्ड यूज़ किया जाता है रेडिएशन। ठीक है, उसका सेंटर एक पॉइंट होता है जहाँ से आप लाइट को या फिर हीट को इमिट करते हुए देखते हैं। नेक्स्ट है to play the part of and function as some other person. तो या तो अगर आप किसी प्ले का पार्ट हो या फिर किसी फंक्शन का पार्ट हो, लेकिन आप कोई दूसरा व्यक्ति बनकर वहाँ पर अपने आप को कर रहे हो, मतलब अभिनय कर रहे हो, तो यहाँ पर जो हम वर्ड यूज़ करते हैं वो करते हैं इम्पर्सनेट। इम्पर्सनेट का अर्थ अपने आप में ये कहता है कि आप किसी का रूप या फिर वेश धारण करते हैं, तो यहाँ पर आप इम्पर्सनेट सही वर्ड यूज़ करेंगे। एक्ट का आप सभी को अर्थ पता होगा कि यू आर डूइंग समथिंग, या फिर you are you are being, या फिर you are having a particular way, या फिर आप अपने आप को किसी प्ले या फिल्म या फंक्शन में अपने आप को दिखा रहे हैं, but you are not reacting like कि आप कुछ और हो। लेकिन अगर आप कुछ और बनने का या फिर कोई दूसरा व्यक्ति बनने का रोल करते हैं तो आप वहाँ पर इम्पर्सनेट करते हैं। नेक्स्ट है not easily pleased by anything. तो ये तो आपने सभी ने काफ़ी बार देखा भी होगा, पी वाई क्यूज़ में बहुत बार पूछा जाता है कि फास्टिडियस, फास्टिडियस वो व्यक्ति होते हैं जिन्हें आप आसानी से प्लीज़ नहीं कर सकते। आप म-, आपको मतलब यहाँ पर तृप्त करना पड़ेगा उस व्य-, उस व्यक्ति को, अ, मनाने के लिए। तो यहाँ पर आपका फास्टिडियस करेक्ट ऑप्शन होगा। मेडन, मेडन का आप सभी को पता है, ये पहला होता है, या तो यात्रा हो, भाषण हो, मैच हो। मेडिवल, मेडिवल क्या होता है? ये आपका मध्यकालीन होता है, जब हम बात करते हैं हज़ार एडी से चौदह सौ पचास एडी तक की। नेक्स्ट है प्रीकैरियस। प्रीकैरियस का अर्थ होता है जब आप किसी खतरनाक या फिर जोखिम भरी चीज़ की बात करते हैं जो कि सेफ ना हो, डेंजरस हो, तो उसको लेकर जो आप वन वर्ड यूज़ करेंगे वो यूज़ करेंगे प्रीकैरियस।
नेक्स्ट है to die without having made a will. तो देखिए एक ऐसी कंडीशन जब आपकी कोई विल यानी कि आप वहाँ पर कोई भी आ, ऐसा कुछ अनाउंस ना करें या फिर आप अपनी ज़मीन जायदाद के बारे में कोई विल ना रखें और उससे पहले ही अगर आपकी डेथ हो जाए तो ऐसी कंडीशन में आपके लिए जो वन वर्ड यूज़ किया जाता है वो किया जाता है इंटेस्टेट। इंटेस्टेट यानी कि आप इसे बोल देंगे यू आर हैविंग या you have made no legal will. तो यहाँ पर हम इसके लिए वन वर्ड यूज़ करते हैं एंटीस्टेट। नेक्स्ट देखिए आपको यहाँ पर वर्ड दिया गया है इंटैग्लियो। इंटैग्लियो का अर्थ होता है जब आप नक्काशी की बात करते हैं, ठीक है, मतलब आप अपने स्टोन्स वगैरह पर कुछ बहुत ही बढ़िया इनग्रेविंग्स करते हैं तो वहाँ पर हम वन वर्ड यूज़ करते हैं इंटैग्लियो। नेक्स्ट आपको यहाँ पर वर्ड दिया गया है इनवेटरेट। ये पहले भी मैंने आपको बताया था, जिद्दी या कट्टर टाइप के लोगों को हम इनवेटरेट बोलते हैं। इनसॉल्वेंट क्या होते हैं, ये दिवालिया होते हैं, ये भी आप सभी को पता होगा। नेक्स्ट है the one who enjoys inflicting pain on himself. तो बहुत से ऐसे व्यक्ति होते हैं जो कि you know अपने आप को दुख देना या फिर आ, हमेशा कोशिश करते हैं कि मतलब उनको मज़ा आता है you know pen को झेलने में। तो देखिए आपको यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है मैसोचिस्ट। मैसोचिस्ट का अर्थ होता है कि आप स्वपीड़न को कामुक हैं, मतलब आपको खुद को पीड़ा देने में मज़ा आता है। ओके, जो एक ऐसा व्यक्ति या फिर कोई कोई चीज़ that most people find unpleasant और पेनफुल, लेकिन आप उसे एंजॉय करें, ठीक है, तो इसको लेकर हम वन वर्ड यूज़ करते हैं मासोचिस्ट। नेक्स्ट है निहिलिस्ट। निहिलिस्ट का अर्थ होता है जो शून्यवादी होते हैं, person who who believes that nothing has any value, कि कोई किसी चीज़ की वैल्यू ही नहीं है, उसे हम बोलेंगे निहिलिस्ट। ईगोइस्ट, ये तो आप सभी को पता होगा, वो जो कि हमेशा आत्महितैषी होते हैं, स्वार्थी होते हैं। सैडिस्ट हो जाएंगे, ये आपके एक ऐसे लोग व्यक्ति होते हैं जो कि हमेशा प्लेजर लेते हैं फ्रॉम हर्टिंग अदर पीपल, दूसरे लोगों को नुकसान देकर इन्हें मज़ा आता है, तो ये आपके सैडिस्ट होते हैं। नेक्स्ट है मर्डर ऑफ अ ब्रदर। तो अगर आप ब्रदर की किलिंग की बात करें तो वहाँ पर जो वन वर्ड यूज़ होता है वो होता है फ्रेट्रिसाइड। फ्रेट्रिसाइड यानी कि भातृहत्या। नेक्स्ट है पेट्रीसाइड, ये आपको पता चल गया पितृहत्या हो जाएगा। रेजिसाइड के बारे में मैंने आपको बताया था, ये राज हत्या यानी कि आपके किंग या क्वीन की हत्या की बात करते हैं। होमिसाइड आपकी नर हत्या होती है, यानी कि मर्डर या फिर crime of killing somebody deliberately, उसको आप होमिसाइड बोलते हैं। नेक्स्ट है science of human mind and behaviour. तो देखिए ह्यूमन माइंड और बिहेवियर की अगर आप साइंस यानी स्टडी करने वाले विज्ञान की बात करें तो इसके लेकर जो आपको वन वर्ड यूज़ किया जाएगा वो यूज़ किया जाएगा साइकोलॉजी, <clears throat> मनोविज्ञान। फिजियोलॉजी के बारे में आपको पता होगा, शरीर की जो भी क्रिया होती हैं उनसे रिलेटेड जो चीज़ें होती हैं वो आपकी फिजियोलॉजी में आता है। सोशियोलॉजी समाज विज्ञान। फिलोलॉजी ये आपकी भाषा शास्त्र हो जाएगी, यानी कि scientific study of the development of the language, कि भाई पर्टिकुलर लैंग्वेज किस तरीके से आगे निकली, उसको हम बोलते हैं फिलोलॉजी।
नेक्स्ट है a set of three related works by the same author. तो देखिए थ्री रिलेटेड वर्क्स हों, सेम ऑथर हो, तो उसको लेकर जो आप वन वर्ड यूज़ करते हैं ना, वो यूज़ करते हैं ट्रायोलॉजी। ठीक है, ट्रायोलॉजी यानी कि तीन का समूह, या तो बुक हो या फिल्म हो, जैसे कि पहले पार्ट वन आया, पार्ट टू आया, पार्ट थ्री आया, लेकिन विषय उनका एक ही रहा हो, उसको हम बोलते हैं ट्रायोलॉजी। नेक्स्ट है टोपोलॉजी। ये तो आप सभी को पता होगा, इसे हम बोलते हैं कि भाई जिस तरीके से आप अपने पार्ट्स को या किसी चीज़ को अरेंज करते हैं रिलेट करते हुए। नेक्स्ट है आपका ट्रिचोलॉजी। ट्रिचोलॉजी ये केश विज्ञान होती है जहाँ पर आप अपने हेयर या फिर उनके स्काल्प का स्टडी करते हैं। इकोलॉजी ये आप सभी को पता होगा, पर्यावरण हम इसे बोलते हैं। नेक्स्ट है द स्टडी और प्रैक्टिस ऑफ डांसिंग और कंपोजिंग बैलेट्स। तो एक ऐसी स्टडी या प्रैक्टिस आप वहाँ पर डांस या फिर कम बैलेट्स को कंपोज करने के लिए अगर यहाँ पर यूज़ करते हैं तो कोरियोग्राफी आप सभी ने सुना होगा कोरियोग्राफी के बारे में, जहाँ पर आप नृत्य कला की बात करते हैं तो कोरियोग्राफी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। कैलीग्राफी आपको पहला वर्ड दिया गया है, ये आपका beautiful hand writing that you do with a special pen या फिर ब्रश, सुलेखन हम इसे हिंदी में बोलते हैं। कार्टोग्राफी क्या होता है, ये आपका मानचित्रण होता है, the art of making drawings या फिर मैप्स। नेक्स्ट है आपका एपिग्राफी। एपिग्राफी होता है आपका the study of ancient inscriptions, कि भाई क्या वहाँ पर लिखा गया, शब्द क्या थे, या फिर किसी बुक या फिर किसी स्टोन पर, मेटल पर कुछ ऐसा, वो सभी आपका क्या हो जाएगा, एपिग्राफी हो जाएगा। नेक्स्ट है हैविंग जूसी और फ्लैशी एंड थिक टिश्यूज़। तो देखिए ऐसी कंडीशन जहाँ पर आपके juicy, fleshy and thick tissues की अगर वहाँ पर आपको देखें तो उसको लेकर जो वन वर्ड यूज़ करते हैं वो करते हैं सेकलेंट। सेकलेंट या फिर रस भरा, रसीला, ये आपका हो जाएगा। नेक्स्ट वर्ड आपको क्या दिया गया है, ट्रांसल्यूसेंट। ट्रांसल्यूसेंट का अर्थ होता है स्पष्ट, बहुत ही क्लियर। डिसॉल्वेंट, डिसॉल्वेंट का अर्थ होता है जो कि विलायक होते हैं, अ लिक्विड जिसे आप केपेबल समझें कि वो किसी और चीज़ में डिसॉल्व हो जाएगा, वो आपका डिसॉल्वेंट होता है। डिसिडेंट ये आपके हो जाएंगे जो कि असहमत रहते हैं किसी से, वो आपके डिसिडेंट होते हैं। नेक्स्ट है action that is likely to make people very angry. कोई कोई ऐसी हरकत जो कि लोगों को क्या कर सकती है, बहुत ज़्यादा भड़का सकती है। तो यहाँ पर एक वर्ड दिया गया है इन्फ्लेमेटरी, विद्रोहजनक, प्रोवोकेटिव, इंसाइटिंग, रिबेलियस, ये आपका होता है इन्फ्लेमेटरी। नेक्स्ट है वन हु थिंक्स और speaks too much of himself. एक ऐसा व्यक्ति जो कि अपने बारे में बहुत ज़्यादा सोचता है या फिर अपने बारे में ही बोलता रहता है, ऐसे मैंने पहले आपको बताया था, इसे हम बोलते हैं ईगोटिस्ट। इम्पोस्टर का आपको अर्थ पता होगा, बहरूपी हम इन्हें बोलते हैं। एंथुसियस्ट क्या होते हैं, एंथुसियस्ट होते हैं बहुत ही उत्साह या बहुत ही श्रद्धापूर्ण कोई व्यक्ति हो, उसे हम एंथुसियस्ट बोलते हैं। ऑप्टिमिस्ट आप सभी को पता होगा, आशावादी ये व्यक्ति होते हैं। नेक्स्ट है an exact copy of handwriting और a picture produced by a machine. तो अगर आप किसी मशीन की बात करते हैं, exact copy of hand writing या फिर कोई पिक्चर अगर वो प्रोड्यूस करती है तो उसको लेकर अगर आप वन वर्ड यूज़ करेंगे तो वो होता है आपका फैसिमिल। फैसिमिल यानी कि an exact copy, an exact copy of something, जो कि आप हिंदी में बोल सकते हैं प्रतिलिपि, आप इसे बोल सकते हैं। ओरिजिनल का आपको अर्थ पता होगा, कॉपी का आपको पता होगा, ये आपका यहाँ से हो जाएगा। तो this was the part. I hope आपको ये पार्ट पसंद आया होगा। वीडियो पसंद I like करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, घंटी बजाएं, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम और पीडीएफ वगैरह, न्यूज़ वगैरह की सारी न्यूज़ को देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक्स दिए गए हैं, उन चीज़ों को जाकर फॉलो कर लें। नेक्स्ट पार्ट में मिलते हैं, अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you.